Aam aadmi party ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਅਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਕੀਲ H S phoolka ਨੇ Punjab ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ 1984 ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਦੀ ਜਾਂਚ ਲਈ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜਾਂਚ ਟੀਮ ਬਣਾਏ ਜਾਣ ਦੀ ਮੰਗ ਨੂੰ ਬੇਹੱਦ ਹੈਰਾਨੀਜਨਕ ਦੱਸਿਆ। ਫੂਲਕਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ 84 ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ 237 ਕੇਸਾਂ ਨੂੰ ਮੁੜ ਖੋਲ੍ਹਣ ਲਈ ਜਾਂਚ ਟੀਮ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਟੀਮ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਕੇਸਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਉਲਝਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਰਕਾਰ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਗਵਰਨਰ ਨੂੰ ਅਜਿਹੀ ਟੀਮ ਬਣਾਏ ਜਾਣ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਹੀ ਬਾਕੀ ਹੈ।
देखिए, एसआईटी की जरूरत है क्योंकि 241 केस पुलिस ने खुद ही बंद कर दिए थे और वो ट्रायल के लिए कोर्ट में भेजे नहीं थे। उनमें से नानावती ने सिर्फ चार केस रिकमेंड किए थे कि इनको री इन्वेस्टिगेट करके रजिस्टर करो। उनमें से एक केस में अब तक फैसला आया है और उसमें पांच लोगों को सजा हुई है। दो केस अभी भी बंद पड़े हैं। वो दो केस भी रीओपन होने चाहिए और इन्वेस्टिगेट होने चाहिए और एसआईटी की तो बहुत जरूरत है, इसलिए केजरीवाल की सरकार ने उस टाइम ऑर्डर किया था एसआईटी बनाने का। मगर अब जो बात आ रही है, आज जो कहा जा रहा है कि बादल साहब ने आज होम मिनिस्टर को कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटर्ड एसआईटी बनाओ, ये थोड़ी सी बड़ी सरप्राइजिंग सी बात लग रही है। सरकार खुद ही कहे कि हम काम अच्छा नहीं कर रहे तो सुप्रीम कोर्ट आके हमें मॉनिटर करे। सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग तब होती है जबकि गवर्नमेंट प्रॉपर काम नहीं कर रही। अब अब तो ये तो अजीब सी बात है कि अब आज अकाली दल भी गवर्नमेंट में है, एनडीए में है, उनकी अपनी सरकार है और वो खुद कहें कि जी हम अच्छा काम नहीं करेंगे, सुप्रीम कोर्ट आके हमारे ऊपर मॉनिटर करे, ये बड़ी अजीब सी बात लगती है। अब अगर गवर्नमेंट सिंसियर है, गवर्नमेंट को इमीडिएटली एसआईटी कॉन्स्टिट्यूट कर देनी चाहिए। बीजेपी जब अपोजिशन में थी तो बीजेपी ने ये दोषियों को सजा दिलाने के लिए पूरी इसकी सपोर्ट की थी और एसआईटी की भी पूरी सपोर्ट की थी। तो अब जल्दी से जल्दी ये एसआईटी कॉन्स्टिट्यूट करके इसका काम शुरू होना चाहिए।
ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਓ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਤੇ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਜੁੜੋ। ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ Facebook ਤੇ, ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਂਗੇ YouTube ਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Twitter ਤੇ। ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ।